तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे पड़े pubg mobile gameplay video में। और इस मैच में तुम्हारा भाई स्नाइपिंग की लाइन लगा देगा। मतलब यार गलती से हेडशॉट वो भी झाड़ी में एडजस्ट करते हुए हद से ज़्यादा होंगे। खैर जो भी हो ए और हेडशॉट सारे आगे होंगे। फ़िलहाल के लिए यार यहाँ मिलिट्री रैली उतरे हैं और उतरते ही गन लेके हम छत पे चल जाते हैं।
गन है इस पे भाई एस बारह की होगी।
गन है भाई इसमें।
ओ
क्यों क्यों?
और ये बंदा मेरे ख्याल से स्कोप खोल के यहीं पे बैठा था, या तो फिर इसका नेट धोखा दे गया। न जाने क्या सीन था, लेकिन ये हिलता तक नहीं। खैर जो भी हो, इसकी हम ऊपर जाके सीधा पेटी बनाते हैं और इसके बाकी टीममेट लोग यहाँ बगल के घरों पे थे। और यार तैयार हो जाओ क्योंकि भागम भाग यहीं पे होने वाली है।
भाई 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 नॉक डाल दो भगोड़े को यार।
अबे
ऊपर भाग गया।
बंदे हैं।
ठीक है।
पे कहीं पे? सामने सामने उस पे। ये है क्या फंसाता है यार।
हाँ।
और ये बंदा बगल वाली बिल्डिंग से भगाते भगाते हम लोगों को तीसरी बिल्डिंग पे लाता है। और यहाँ पे इसके टीममेट लोगों ने कैंपिंग बिछा रखी है। मतलब यार मैं ये सोच के रस कर रहा था कि एक ही बंदा है, वो भी बहुत ज्यादा लोग अंदर जाएँगे और पेटी बना के आएँगे, लेकिन जैसे हम अंदर घुसते यार दो तीन बंदे आ जाते हैं। खैर जो भी हो अपना फायदा हो जाता है, तीन किल तो मिली।
आजा। तो बस एक ही बंदे हैं
और ये ऊजे वाला बंदा भी यार डैमेज खा के छुप चुका है अंदर, और इसके भी टीममेट लोग यहीं पे हैं।
तोड़ दे नूबड़े।
आ गया।
तरफ़ से आ गया।
मारो भाई।
और इसी के साथ मेरे ख्याल से ये मिलिट्री रैली की दूसरी टीम खाली हो जाती है। अब यहाँ पे सीन ऐसा रहता है यार, हमारे भाई नॉक करके बात करना चाह रहे थे, लेकिन हमारे दूसरे भैया पेटी डाल जाते हैं। मतलब यार सब्र नहीं किया जाता। खैर जो भी हो, यहाँ पे गिने चुने यही छह बंदे आए थे, छह की छह की पेटी डाल दी। और इसके बाद चलते हम सीधा नोवो की ओर, क्योंकि देखो यार प्लेन बिल्कुल बीचों बीच से जा रहा था। आधे बंदे मिलिट्री रैली और कुछ बंदे क्या पता नोवो भी उतरे हो। तो अपनी ये मैं महँगी सकिन वाली गाड़ी ले जाता हूँ, जो कि यार हद से ज्यादा बड़ी दिखती है। न जाने क्यों यार, मतलब ये सकीन ही ऐसी है कि बड़ी सी गाड़ी दिखती है। खैर जो भी हो, यहाँ पे हम पहुँच जाते हैं और बंदे ही बंदे हैं यहाँ।
क्या बंदे?
हाँ यार रुक साले अभी आता हूँ तेरे पे।
इसको देते हैं।
राइट में।
अब हम लोग उतरे थे यहाँ पे बंदों की पेटी बनाने पूरे जोश में। जैसे उतरते यार ये बॉट मुंह के सामने आ जाता है, यानी कि पूरा जोश बेकार हो गया यहाँ पे, बॉट की पेटी बनानी पड़ी। खैर हम लोग यहाँ पे अब इंतजार करते हैं, क्योंकि देखो जब हम गाड़ी से आ रहे थे सिर्फ एक बंदा गोली चलाता है, लेकिन असलियत में यहाँ पे काफी ज्यादा बंदे बैठ रखे हैं।
मेरा मैं गया।
अरे अरे अरे
अब यहाँ पे मैं यार चुप करके बैठा हूँ, देख रहा हूँ कि यार सीन क्या चल रहा है, ये बैठे किधर हैं, लेकिन हमारे भाई अपनी ही चौड़ में न जाने कहाँ कहाँ घूम रहे हैं। अभी पेटी बन जाती नेट से। खैर अभी हम तीनों के तीनों जिंदा हैं, कोई भी नहीं ठिला अभी तक, लेकिन सामने वाली टीम हमें घेरने की कोशिश में है।
अरे ओ भाई।
भाई नॉक मत हो जाइए नीचे
अब हमारे भाई वहां से चिल्ला रहे होते कि भैया नॉक ना हो जाना, क्योंकि नॉक होते ही गलत सीन चालू हो जाएंगे। अब देखो यहाँ पे बैठे रहने से नॉक होने का खतरा ज्यादा है, तो मैं क्या करता हूँ थोड़ी देर और रुकता हूँ, उसके बाद पीछे की ओर भागना चालू करता हूँ, क्योंकि देखो यहाँ पे यार कुछ भी हो सकता है। एक नेड आया, क्या पता और भी नेड आ जाए।
तो किसी ने मार मार देख राइट से आ रहा है राइट से एंगल मिलेगा राइट से देख।
अबे राइट से आ रहा है कि ओपन से? एक पहले से ही है।
ऐसे मार दिया मार।
ये कौन है?
मार दिया बंदे ने। बॉट ही मारने बैठ गया यार ये। उन्हें मारने बैठा है।
और यहाँ पे यार बॉट आए जा रहे हैं, मतलब बंदों से हमारी लड़ाई हो नहीं रही है, लेकिन बॉट दबा के मिल रहे हैं। खैर जो भी हो, अब हम देखते हैं यार ये लोग कैंपिंग करे बैठे हैं, ये लोग कुछ भी नहीं करने वाले। तो हमारे भाई यहाँ पे हजार I Q game play लगाते हैं, गाड़ी लेके जाएंगे और देखो क्या हुआ उससे।
फिनिश डाल दिया। आया?
आ रहा हूँ आ रहा हूँ।
और यार हमारे भाई की ये डेढ़ I Q trick के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना। मतलब इनको ऐसा लगा कि हम लोग गाड़ी से भग रहे हैं तो ये लोग कवर छोड़ के गोली चलाने आते हैं, लेकिन यार मैं वहीं बैठा होता हूँ।
तेरा नीचे।
ये रहा यहीं पे।
क्या है? देखो आ इसके पीछे। बैठ बैठ।
एक पीछे से आ गया।
रुक जा इजी किल मैं क्या डिस्ट्रैक्शन गॉड हूँ क्या?
और हमारे भाई की यार ये ट्रिक काम क्या कर गई, गलती से काम क्या कर गई। भैया जी अपने आप को पता नहीं कौन सा भगवान बुला रहे हैं, डिस्ट्रक्शन गॉड पता नहीं क्या ही बोला, अंग्रेजी में था कुछ। खैर जो भी हो, इसी के साथ यार ये नोवो के चारों बंदे ठिल जाते हैं। और अगर ये डेढ़ I Q trick काम ना करती तो मेरे ख्याल से हम लोग अभी भी यहीं पे बैठे होते।
ठीपी पी ठीपी भी खेलते हुए। खैर जो भी हो, उसके बाद यहाँ पे फ्लेयर चल गई है। और यार आजकल बंदे ढूँढने में थोड़ी सी आसानी होती है, जहाँ पे भी फ्लेयर चली है वहाँ पे चले जाओ बस। कुछ टाइम पहले यार फ्लेयर मिलना नामुमकिन टाइप चीजें थी।
अरे भाई नहीं।
और बंदे
चलें आगे।
नॉक कर दिया और टीम आ गई नहीं। हाथी को भेज। जल्दी ले चल रहे जल्दी ले जल्दी ले।
और इस सांप ने यार लेट लेट के न जाने कितने बंदे पेल दिए। मैं देखे जा रहा हूँ यहाँ पे गोली चले जा रही है, चले जा रही है, रुकने का कोई नाम नहीं। जब तक मैं पहुँचता हूँ यार वो सांप दो तीन बंदे पेल चुका होता है। यार यहाँ पे यार इस ड्रॉप पे सब कुछ मिल जाता है, ए डब्ल्यू एम भी मिल गई और ग्रोजा भी हाथ में लग गई है।
फोड़ दिए कोई कोई बंदूक चला रहा है।
पड़ रही है?
मैं फोड़ दिया ना बोलता रहा हूँ फिर से बोल रहा हूँ किसी ने चलाया है। मुझे नहीं पता ना कहाँ से चला है।
तो फक।
अब यहाँ पे गोली कौन और कहाँ से चला रहा है कद्दू कुछ पता नहीं चल रहा, लेकिन इतना जरूर पता है यार कि हमारे गाड़ी की ऐसी तैसी हो चुकी है और यहाँ से हम ज्यादा कहीं जा नहीं सकते। तो यार हम चालू हो जाते हैं इस बंदे को ढूँढने के लिए।
ये रहा दिख गया पूरा उस पेड़ पे।
Marked a location.
और ए डब्ल्यू एम की पहली गोली में ही एक पेटी बन जाती है। ये वो बंदा था यार जिसने गाड़ी की ऐसी तैसी कर गई, लेकिन यार किस्मत बढ़िया थी, अपने को यहीं दूसरी गाड़ी मिलती है। अब वो न जाने कौन सी गन चला रहा था यार, मतलब ना कोई गोली ना कोई मैप में निशान, सीधा गाड़ी की ऐसी तैसी हो रही थी। खैर ये दूसरी गाड़ी लेके हम चल देते हैं ब्रिज के उस पार, क्योंकि देखो यार जून यही बना है और सामने से गाड़ी भी आ रही होती है। तो हाँ एक तरह से हम ब्रिज कैंप ही कर रहे हैं समझ लो। अब देखो वो गाड़ी पे मैं कोशिश बहुत करता हूँ नाकाम स्नाइपिंग की, लेकिन ज़्यादा कुछ उखाड़ नहीं पाता। लेकिन टेंशन मतलब यार रस करेंगे जरूर, वो भी ए डब्ल्यू एम से नॉक करके, बस लग जाए एक बार हेडशॉट।
यहाँ से नहीं हो पाएगी यार स्नाइपिंग दिख रहा है दिख रहा है कोई। उसमें भी है क्या?
और यहाँ पे पता चलता है कि सामने वाले बंदों पे भी कोई स्नाइपर पड़ी है, मेरे ख्याल से कार नाइनटी एट चला रहे हैं ये लोग। तो यहाँ पे मैं फटाफट से हीलिंग पेलता हूँ और दोबारा से लग जाता हूँ स्नाइपिंग पे।
झूठ बोल रहा है।
टावर के।
और यहाँ पर एक बंदे को बॉडी शॉट तो पेला, लेकिन यार उसका दूसरा टीममेट अभी भी घर 98 पकड़ के बैठा है, तो हाँ वो भी चिपका देता है मेरे एक। खैर यहाँ पे हम लोग इंतजार करते हैं, क्योंकि देखो यार नॉक बगैर करे उस पार जाना बेवकूफ़ी होगी, इन्होंने कैंप लगा रखा है और सामने वाले बंदे भी यही कोशिश कर रहे हैं हमें नॉक देने की। बस बात इतनी है यार, जो पहले नॉक देगा वही एक दूसरे की पेटी बना पाएगा। और देखो कौन देता है नॉक।
वेट ना क्लिक क्लिक बोल रहा है मैं। वेट ना देना ओ भाई चल। क्या क्या दिया? क्या थी?
और आखिरकार काफी ज्यादा गोली बर्बाद करने के बाद एक बंदा नॉक हो ही जाता है। तो हाँ यार अब यहाँ पे रुकेंगे नहीं, सीधा रस करेंगे। और अपने पे यार ग्रोजा भी पड़ी है।
वहाँ पे भी फायर दे वहाँ पे फायर देना नुबड़े। गाड़ी आ गई कहीं से।
ये लास्ट बंदा। नाइस
करोड़ा।
हम है रॉकी भाई।
और ग्रोजा की यार यही बात मेरे को हद से ज्यादा बढ़िया लगती है। सप्रेसर लगा दो, उसके बाद कब बंदा कहाँ पे ठिल जाए और कितने जल्दी ठिल जाए पता भी नहीं चलता। मतलब ये जो ट्रक के पास बैठा था यार, इसको मैं दो तीन गोली पेलता हूँ। मेरे को लगा था यार काफी ज्यादा फायर देना पड़ेगा, लेकिन नहीं, वो पहले ठिल चुका होता है। खैर ब्रिज भी खाली हो गया था, तीन ही किल मिलती है वहां पे। तो हम धैड़ पैड़ निकल लेते हैं बाकी बंदे पकड़ने को।
अभी नहीं मरा ये रहा मार मार।
एक भी नहीं मरा। अब यार।
अब यहाँ पर मैं बिल्कुल आराम से मजे में बैठा होता हूँ, उतने में ही भाई कान पे चिल्लाते कि भैया मारो जल्दी से। मैं बोलता हूँ यार क्या हो गया, कहाँ पे कौन आ गया। बाद में पता चलता है अपने बगल में कुछ खड़ा है और वो कुछ एक बॉट होता है। मतलब यार न जाने क्या चाहते हैं pubg वाले यार, बॉट भरे पड़े हैं। कोई भी रैंक में चल जाओ, कहीं पे भी चल जाओ, बॉट ही बॉट, बॉट ही बॉट। कहाँ से होगी चालीस किल यार। मतलब ऐ-, ऐसी हरकतें देख के pubg mobile की मेरे को चालीस किल का सपना यार टूटते हुए दिखाई दे रहा है, लेकिन कोशिश करते रहेंगे अपन, देखते हैं क्या होगा।
अब घर के अंदर ढूंढेंगे ना ये कैंप कर रहे होंगे तो भाई नहीं तो घंटा महाभारत है। और नाइस।
अरे वो स्नाइपर वो स्नाइपर।
राइट
खैर यहाँ पे अब गिने चुने तीन बंदे बाकी हैं और यार तैयार हो जाओ झाड़ी में एडजस्ट के लिए।
हो।
अरे अंदर आराम से खेलना क्यों चल रहा है?
ये सामने।
और ये था लगभग आधा झाड़ी में एडजस्ट, मतलब यार सिर्फ फूल पत्ते थे, पूरी झाड़ी नहीं थी, लेकिन आगे पूरी झाड़ी में करेंगे।
एक ही हुआ अभी दो बचे आराम से खेल कोई दिक्कत ही नहीं है।
और यहाँ पर हमें पक्का पता चल चुका है कि जो भी बंदे बाकी हैं वो सारे एक ही टीम के हैं, यानी कि थ्री वर्सेस थ्री चल रहा था इधर। खैर जो भी हो, मैं कोने में जाता हूँ, यहाँ से कोने से स्नाइपिंग करने की कोशिश करूंगा। और देखो यहाँ पे यार न जाने कितने सारे पत्थर और पहाड़ बना दिए गए हैं, या पहले भी थे ये, आए नहीं इस तरफ ज्यादा। खैर यहाँ पे मैं रुका हूँ, तैयार हूँ स्नाइपिंग के लिए, और ये लोग घर छोड़ के कहीं और जाने वाले हैं।
कूद गया एक कूद गया।
पूरा देखना ये रहा ये रहा ये नूड़ा ये रहा यहाँ पर इस बॉल पे।
Marked a location.
और आगे पे न जाने क्या ही चल रहा होता है, गोली चल रही होती है, कुछ बंदे कूद रहे होते हैं, लेकिन मैं कुछ उखाड़ नहीं पाता क्योंकि मैं ऊपर चढ़ नहीं पा रहा था इस पत्थर के। लेकिन हाँ, आखिरकार मैं चढ़ गया यहाँ पे ऊपर, और यहीं से जो भी करना होगा यहीं से सब कुछ करेंगे, जितने भी एडजस्ट करने होंगे। खैर एक बंदा इनका पीछे जा चुका है और दूसरा बंदा भी शायद घूम के पीछे पहुंच गया।
पूरा वहीं पे घर पे मारना ऑन देना ना।
अब ये पकड़ा गया पहला बंदा जो घर के पीछे की ओर चला गया था। अब इनका एक आखिरी टीममेट बाकी है जो कि यहीं कहीं पे बैठा है, और इसको यार झाड़ी में एडजस्ट करके पकड़ेंगे। देखो आप कैसे।
दो ही तो हैं एक नॉक है।
नाइस यार।
नाइस।
और यार ऐसा लग रहा है कितने सालों बाद झाड़ी में एडजस्ट किया है। मतलब एक टाइम यार pubg बैन हो गया, उसके बाद स्नाइपिंग में भी सीन नहीं हो रहे थे, कुछ छोड़ दी थी एक तरह से, लेकिन आखिरकार इतने टाइम बाद झाड़ी में एडजस्ट वगैरह करके मजा सा आ गया और इसी एडजस्ट के साथ चिकन चुकन हो जाता है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते इस झाड़ी में एडजस्ट के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना, और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे गलत सीन वाले गेम प्ले, सस्ती स्नाइपिंग और सस्ती कमेंट्री के लिए। और जाते जाते बल्लेबाजी ऐप चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो आज के वीडियो में इतने यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। कल मिलते हैं, बाय बाय।
नाइस यार।
नाइस।